हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल LWD Job में। जितने भी राज्यों के सरकारी शिक्षक भर्ती के विज्ञापन जारी होते हैं, आप लोगों के लिए वीडियो बना दिया जाता है। सभी राज्यों की वैकेंसी कवर की जाती है, तो बने रहें चैनल पर यदि आप जॉब सर्च कर रहे हैं, सरकारी शिक्षक बनना चाहते हैं। नई सरकारी शिक्षक भर्ती का विज्ञापन जारी किया गया है। प्राथमिक और पूर्व प्राथमिक शिक्षकों के साथ में व्याख्याता अलग अलग विषयों में वैकेंसी आई है। सैलरी जो है इसमें thirty eight thousand one hundred व्याख्याता को दी जाएगी। आयु सीमा 21 से लेकर 40 ईयर तक के कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। इसके साथ में लास्ट डेट जो है आपको ध्यान में रखनी है, 26 नवंबर लास्ट डेट है अगर आप आवेदन करना चाहेंगे। कोई फीस नहीं लग रही है। और अगर हम यहाँ सिलेक्शन की बात करें तो सिलेक्शन जो है शैक्षणिक अंक और साथ में साक्षात्कार के अंक के आधार पर रहेगा। चलिए देख लेते हैं बाकी जो है डिटेल में जो है नोटिफिकेशन में ही चेक करेंगे कैसे जो है इसमें आवेदन करना है। ऑनलाइन ही जो आवेदन आप लोगों को इसमें करना होगा। चलिए सबसे पहले जो है आप सब्जेक्ट देखें, अगर आपका सब्जेक्ट है तो ही आप लोगों के लिए यूज़फुल रहेगा ये वीडियो, अंत तक देख सकते हैं। अगर आपका सब्जेक्ट ही नहीं है तो यहीं पर जो है वीडियो छोड़ सकते हैं। व्याख्याता में देखें सबसे पहले हिंदी, इंग्लिश, संस्कृत विषयों की वैकेंसी है, ये सैलरी यहाँ पर दी गई है। व्याख्याता गणित की वैकेंसी है जिसमें इंग्लिश मीडियम के कैंडिडेट आवेदन करेंगे। सामाजिक विज्ञान की वैकेंसी है, जीव विज्ञान की वैकेंसी है, रसायन की वैकेंसी है, व्याख्याता में भौतिकी की वैकेंसी है। उसके बाद जो है प्रधान पाठक पूर्व माध्यमिक शाला के लिए अंग्रेजी माध्यम के कैंडिडेट ही आवेदन करेंगे। बिल्कुल लिखा हुआ है हर पद के आगे कि यहाँ इंग्लिश मीडियम के कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं, यहाँ पर हिंदी मीडियम के कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। तो इसमें जो है अंग्रेजी शिक्षक, शिक्षक यानी कि टीजीटी ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर्स में इंग्लिश की वैकेंसी है, कला की वैकेंसी है, गणित की है, विज्ञान की है, कंप्यूटर शिक्षक की है। तो हमने माध्यमिक शाला में देखा इंग्लिश मीडियम के कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं प्रधान पाठक के पद के लिए। प्राथमिक शाला में भी जो है इंग्लिश मीडियम के ही कैंडिडेट चाहिए इनको। सहायक शिक्षक का पद है, सहायक अंग्रेजी माध्यम के कैंडिडेट आवेदन करेंगे। ये सहायक शिक्षक यानी कि प्राइमरी टीचर्स। प्रयोगशाला सहायक, ग्रंथपाल की वैकेंसी है, लाइब्रेरियन की, व्यायाम शिक्षक की वैकेंसी है। सहायक ग्रेड सेकंड में सैलरी अलग है twenty five thousand three hundred, ठीक है। और सहायक ग्रेड थर्ड की जो सैलरी है नाइनटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड है। शैक्षणिक योग्यता में इन्होंने लिखा है कि अगर आप पीजीटी के लिए अप्लाई करना चाहेंगे तो पोस्ट ग्रेजुएशन आपका सब्जेक्ट में हो, कम से कम सेकंड डिवीज़न तो होनी ही चाहिए, बीएड होना चाहिए, ग्रेजुएशन में आपने हिंदी अगर हिंदी के लिए अप्लाई कर रहे हैं, संस्कृत अगर संस्कृत के लिए कर रहे हैं, और अंग्रेजी लिट साहित्य यानी इंग्लिश लिटरेचर, तो ये सब्जेक्ट होना ज़रूरी है। व्याख्याता अंग्रेजी हेतु संपूर्ण अध्ययन अंग्रेजी माध्यम से किया जाना अनिवार्य होगा।
गणित, सामाजिक विज्ञान, जीव विज्ञान, इसके लिए भी जो है ग्रेजुएशन में कम से कम सेकंड डिवीज़न, कम से कम सेकंड डिवीज़न हो, आपने ये सब्जेक्ट पढ़ा हो और बीएड होनी चाहिए। सामाजिक विज्ञान के लिए भूगोल, इतिहास, अर्थशास्त्र, राजनीति, समाजशास्त्र, इनसे आपने कम से कम सेकंड डिवीज़न किया हो और बीएड होना चाहिए। ऐसे ही जीव विज्ञान के लिए, रसायन विज्ञान, भौतिकी के लिए, प्रधान पाठक पूर्व माध्यमिक शाला के लिए भी जो है यही कहा गया है, बीएड सभी में मांग रहे हैं। उसके बाद शिक्षक का जो पद है ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर्स का, तो इसमें जो है स्नातक में आपने ये विषय पढ़ा हो, बीएड ज़रूरी है और आपके पास जो है टेट पेपर टू क्वालिफाई होना ज़रूरी है। नेक्स्ट कंप्यूटर शिक्षक के लिए कंप्यूटर में स्नातक BE computer, BCA computer, BSc computer, BTech computer होना ज़रूरी है। सहायक शिक्षक पीआरटी के लिए कह रहे हैं कि हायर सेकेंडरी परीक्षा न्यूनतम द्वितीय श्रेणी अंग्रेजी माध्यम से होनी चाहिए। डीएड किया है, डीएलएड किया है आपने और टेट पेपर वन क्वालिफाई किया हुआ है, ठीक है। प्रयोगशाला सहायक के लिए इन्होंने कहा है कि साइंस मैथ स्ट्रीम से आपने भौतिक एवं रसायन विषय समूह के साथ सेकंड डिवीज़न, मान्यता प्राप्त बोर्ड से जीव विज्ञान या गणित संकाय में भौतिक एवं रसायन विषय समूह के साथ न्यूनतम द्वितीय श्रेणी में अंग्रेजी माध्यम से हायर सेकेंडरी उत्तीर्ण होना अनिवार्य होगा। ग्रंथपाल के लिए तो लाइब्रेरी के लिए लाइब्रेरियन का जो है आपके पास जो डिग्री होती है वो आपके पास होना चाहिए। व्यायाम शिक्षक के लिए डीपीएड, वीपीएड वाले अप्लाई करेंगे। सहायक ग्रेड सेकंड के लिए हायर सेकेंडरी परीक्षा उत्तीर्ण होनी चाहिए, कम से कम सेकंड डिवीज़न या फर्स्ट डिवीज़न इन्होंने किसी में नहीं कहा, कम से कम सेकंड डिवीज़न तो होनी ही चाहिए और कंप्यूटर में आपका डिग्री डिप्लोमा हो और टाइपिंग स्पीड हो। सहायक ग्रेड थर्ड के लिए भी जो है यही कहा गया है, ठीक है। अब ये वैकेंसी जो है कहाँ से जारी की गई है, तो ये वैकेंसी कार्यालय कलेक्टर एवं अध्यक्ष स्वामी आत्मानंद शासकीय इंग्लिश स्कूल संचालन प्रबंधन समिति जिला कोरबा छत्तीसगढ़ से आई है। छत्तीसगढ़ राज्य से ये वैकेंसी जारी की गई है 11 नवंबर 2024 को। तो बिल्कुल नया विज्ञापन है, तीन दिन पहले ही जो है ये एडवर्टीजमेंट ऑफिशियल वेबसाइट पर डाल दिया गया है। इससे पहले भी जो है वैकेंसी आई थी वो अलग जगह से आई थी। तो ये स्वामी आत्मानंद उत्कृष्ट अंग्रेजी माध्यम विद्यालय हैं। आवेदन जो है 12 नवंबर से स्टार्ट है, 26 नवंबर तक चलने वाले हैं। आ, कैसे जो आवेदन करेंगे तो ऑनलाइन आवेदन जिले की ऑफिशियल वेबसाइट पर www.korba.government.in, इसमें दर्शित गूगल फॉर्म है, बस उस पर क्लिक करना है।
निर्धारित तिथि के बाद आवेदन स्वीकार नहीं किया जाएगा। तो गूगल फॉर्म होगा, उसे आपको फिल करना होगा। ठीक है, विषयवार रिक्त पदों का विवरण यानी इन्होंने दिया है कैटेगरी वाइज, किस कैटेगरी में जो है कितने पद हैं। तो कुल जो है कितने पदों पर वैकेंसी आई है, तो कुल जो है 120 पदों पर ये वैकेंसी आई है। संविदा के आधार पर ये वैकेंसी है। अभ्यर्थी को छत्तीसगढ़ का मूल निवासी होना अनिवार्य है, ये आपके पास होना चाहिए। ठीक है, तो आप छत्तीसगढ़ के मूल निवासी होने चाहिए तभी आप ये फॉर्म भर सकते हैं। कौन-कौन से स्कूल में जो है आपका सिलेक्शन होगा, तो ये स्कूल दिए गए हैं। कुल जो है वो पंद्रह स्कूल हैं। आयु सीमा 21 से 40 वर्ष है। आयु सीमा में छूट छत्तीसगढ़ राज्य के कैंडिडेट को रहने वाली है। और भी देख लेते हैं इंपॉर्टेंट चीज़, चयन प्रक्रिया कैसे होगी। तो मैंने आपको बताया एग्ज़ाम नहीं होगा। यहाँ पर जो चयन होगा ये आपकी शैक्षणिक योग्यता के अनुसार टॉप ट्वेंटी अभ्यर्थियों का चयन किया जाएगा कि आपके जो हैं ट्वेल्थ में कितने हैं, स्नातक में कितने लिए जाएंगे और मास्टर डिग्री में कितने लिए जाएंगे, इसके आधार पर जो है ये निकाला जाएगा मेरिट। यहाँ पर देखें, न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता का तो 80 परसेंट होगा और आपका जो इंटरव्यू रहेगा ये 20 परसेंट ट्वेंटी अंक का होगा। कुल जो है हंड्रेड अंक मिलाकर अंतिम एकीकृत मेरिट सूची तैयार की जाएगी और अंतिम मेरिट सूची के आधार पर अभ्यर्थियों का चयन किया जाएगा। ठीक है, तो पहले 20 अभ्यर्थियों को ये लेंगे। तो ये तो शैक्षणिक पद के लिए था, जैसे कि व्याख्याता है, शिक्षक है, सहायक शिक्षक है, व्यायाम शिक्षक, ग्रंथपाल, कंप्यूटर शिक्षक और प्रयोगशाला सहायक के लिए। गैर शैक्षणिक पदों के लिए ये क्या करेंगे, सहायक ग्रेड सेकंड और थर्ड के लिए तो शैक्षणिक योग्यता का अंक भार सत्तर होगा, कौशल परीक्षा का अंक भार तीस होगा, तो ऐसे जो है कुल मिलाकर सौ अंकों का होगा। जिले की वेबसाइट में और आवेदन फॉर्म भरने के लिए निम्नानुसार चार लिंक उपलब्ध हैं कि आप जो है यहाँ पर व्याख्याता के लिए अप्लाई करना चाहेंगे या फिर प्रधान पाठक के लिए या प्रधान पाठक प्राथमिक शाला के लिए या पूर्व माध्यमिक शाला के लिए या फिर व्यायाम शिक्षक, ये चार लिंक उपलब्ध होंगे। तो आप जो है देख लेंगे कि आपको जो है किसमें फिल करना है। अभ्यर्थी वेबसाइट में दिए गए लिंक पर क्लिक करके अपना आवेदन फॉर्म ऑनलाइन भर सकते हैं। अभी मैं आप लोगों को ऑफिशियल वेबसाइट पर वापस चलते हैं, वहाँ दिखा देती हूँ। ये देखिए, यहाँ पर इन्होंने दिया है, जैसे ही ऑफिशियल वेबसाइट के मुख्य पृष्ठ पर आएंगे, होम पेज पर आएंगे, तो थोड़ा सा आपको क्या करना है, नीचे आना है। यहाँ पर यहाँ पर लिखा हुआ है कार्यालय कलेक्टर एवं अध्यक्ष स्वामी आत्मानंद उत्कृष्ट अंग्रेजी माध्यम विद्यालय समिति कोरबा, जिला कोरबा। इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद क्या करना है, अगर आप फॉर्म फिल करेंगे तो नोटिफिकेशन देखने के लिए तो यहाँ फाइल के नीचे दिख दिया हुआ है, इस पर क्लिक करके पूरा नोटिफिकेशन अच्छे से रीड कर लेना है। इम्पोर्टेंट बात मैंने आप लोगों को बता ही दी है। फॉर्म फिल करने के लिए क्या करना है, तो यहाँ पर लिंक दिया है चार, ठीक है। अब आपको किसमें फिल करना है तो इन्हीं में से एक पर जो है क्लिक करना है और फॉर्म फिल करना है, ठीक है। कोई भी जो है इसमें फ़ीस नहीं देनी है आपको। तो ये वैकेंसी है, ऐसे ही जो है सभी राज्यों से वैकेंसी आती ही रहती है। सरकारी योजना के तहत आप लोगों के लिए बिल्कुल वीडियो बना दिया जाएगा समय से पहले। अब जो भी कैंडिडेट इंटरेस्टेड हैं और छत्तीसगढ़ का मूल निवास उनके पास है तो ही जो है इस फॉर्म को फिल कर पाएंगे। लिंक के लिए इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखिएगा, आप लोगों को लिंक मिल जाएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.